दोस्तों, रेट्रो क्लासिक सेगमेंट में आज भी भारत में सबसे पॉपुलर बाइक है रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350। इस सेगमेंट में इंडिया में और भी कई बाइकें हैं, लेकिन पॉपुलैरिटी और सेल्स के मामले में सभी बाइकों के ऊपर रहेगा रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350। अब इसी क्लासिक 350 को कड़ी टक्कर देने के लिए होंडा ने लॉन्च किया है एक नई बाइक Honda CB350। इस बाइक की लुक्स और डिजाइन आप देख सकते हैं दोस्तों, एक झलक में आपको बिल्कुल क्लासिक 350 जैसा ही लगेगा। क्लासिक 350 की पॉपुलैरिटी को देखते हुए होंडा ने इस बाइक की डिजाइन काफी हद तक क्लासिक 350 जैसा बना दिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम होंडा की इस नई बाइक CB350 के बारे में डिटेल्स में जानेंगे। इस बाइक की स्पेसिफिकेशंस, फीचर्स, कलर ऑप्शंस और प्राइस के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, comment, शेयर जरूर करें। होंडा ने इस सेगमेंट में पहले हाइनेस को लॉन्च किया था, फिर आरएस को लॉन्च किया था, अभी वही सेम इंजन के साथ लॉन्च किया है ये नया CB350। ये बाइक भी होंडा बिग विंग्स पे मिलने वाला है। इस बाइक के लुक्स और डिजाइन को गौर से देखिए दोस्तों, ये बाइक भी फुल मेटल बॉडी के साथ आता है, रॉयल एनफील्ड बाइक जैसा। और भी बहुत कुछ आपको सिमिलर देखने को मिलेगा क्लासिक 350 जैसा। हाइनेस का फ्यूल टैंक की डिजाइन पहले इस तरह का था, अभी शेप को पूरा बदल दिया गया है। अभी आप देख सकते हैं क्लासिक 350 जैसा सिमिलर आपको लगेगा। और इसमें थाई पैड भी दिया गया है और मडगार्ड्स की डिजाइन भी चेंज किया गया है। पहले थोड़ा छोटा था, एक स्पोर्टी लुक देखने को मिलता था, लेकिन अभी मडगार्ड की डिजाइन चेंज किया गया है, एक रेट्रो लुक दिया गया है। क्लासिक 350 जैसा ही राउंडेड मेटल मडगार्ड दिया गया है और एग्जॉस्ट की डिजाइन वो भी चेंज किया गया है। हाइनेस का एग्जॉस्ट थोड़ा ऊपर की तरफ उठा हुआ था, लेकिन लेकिन उसको भी चेंज कर दिया गया है। अभी क्लासिक 350 जैसा पैरेलल क्रोम कलर का दिया गया है और फ्रंट फोक्स की डिजाइन भी चेंज कर दिया गया है। पहले भी टेलीस्कोपिक था, अभी भी टेलीस्कोपिक है, लेकिन इसको पूरा कवर कर दिया गया है। देखने में बिल्कुल क्लासिक 350 जैसा कर दिया गया है और क्लासिक जैसा ही डुअल सीट दिया गया है ग्रैब रेल के साथ। और अभी इस बाइक की इंजन की बात करें तो वही सेम इंजन यूज किया गया है जो हाइनेस में यूज किया गया था, जो कि है 348 सीसी की air cooled four stroke single cylinder BS6 phase two engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करती है 20.7 bhp 5500 RPM पर, और जो मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है 29.4 न्यूटन मीटर 3000 RPM पर, और इसमें 5 स्पीड गियर बॉक्स है। दोस्तों, इंजन स्पेसिफिकेशंस रॉयल एनफील्ड की इंजन जैसा ही है, लेकिन होंडा की इंजन काफी रिफाइंड है और इसमें आपको वाइब्रेशंस बिल्कुल नहीं मिलेगी और ये इंजन आपको माइलेज भी ज्यादा देगा। तो दोस्तों, अगर फीचर्स की बात करें तो रॉयल एनफील्ड के मुकाबले इस बाइक में आपको काफी ज्यादा फीचर्स मिलने वाला है। एक महत्वपूर्ण फीचर्स है असिस्ट स्लीपर क्लच, जो कि इस प्राइस रेंज की बाइक में नहीं मिलता, और इस बाइक में डुअल चैनल एबीएस स्टैंडर्ड आता है और मिलता है ईएसएस यानी emergency stop signal. Full LED lighting setup आपको देखने को मिलेगा। Headlamp, tail lamp, side indicator सब आपको एलईडी मिलेगा। हैजार्ड लाइट भी मिलेगा, साइड स्टैंड इंडिकेटर भी मिलेगा। और इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करें तो digital plus analogue instrument console दिया गया है इसमें, और इसमें भी आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलेगा। स्मार्टफोन कनेक्टिविटी है और टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी मिलेगा। इस मीटर में आपको रियल टाइम माइलेज का भी पता चल जाएगा, डिस्टेंस टू एम्प्टी का भी पता चल जाएगा। इस तरह का फीचर्स भर भर के मिल जाएगी इस बाइक में आपको।
और टायर भी ट्यूबलेस मिलने वाला है। Front tyre 100 by 90 19 inches के मिलेंगे और रियर टायर 130 बाई 70 18 इंचेस के मिलेंगे। और एलॉय व्हील इस बाइक में स्टैंडर्ड आता है। और कलर ऑप्शंस की बात करें तो इस बाइक में आपको पांच कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, जो है red metallic, matte martial green metallic, matte dune brown, matte crust metallic और पार्ट इग्नियस ब्लैक। और इस बाइक में आपको दो वेरिएंट मिलने वाला है, एक है C B three fifty deluxe और दूसरा C B three fifty deluxe pro. इन दोनों वेरिएंट में आपको सिर्फ कलर का डिफरेंस मिलेगा। डिलक्स मॉडल में आपको सिंगल कलर मिलेगा और डिलक्स प्रो में आपको डुअल कलर मिलेगा। और बात करेंगे प्राइस रेंज की, डिलक्स मॉडल मिलेगा one lakh ninety nine thousand nine hundred में और डिलक्स प्रो मॉडल मिलेगा rupees two lakh seventeen thousand eight hundred में। और ये सब एक शोरूम प्राइस है। तो दोस्तों Honda C B three fifty के बारे में आपकी क्या राय है? क्या ये bike Royal Enfield Classic 350 को कड़ी टक्कर देगी? क्या आप CB350 खरीदना चाहते हैं? comment सेक्शन में जरूर बताना। तो आज वीडियो को यही क्लोज करते हैं। ये वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक comment शेयर जरूर करें।